तो चलिए शुरू करते हैं कुछ पदार्थ का पीएच मान। चलिए, जैसे आंत्र, आंत्र जो है, आंत्र, इसको आंत, आंत्र कहते हैं, आंत्र भी कह सकते हैं, आंतरस कहते हैं, आंतरस भी कह सकते हैं, याद रखिएगा। जिसका अगर पीएच मान पूछे तो 1.5 से लेके 2.5 तक होता है, ये ध्यान रखिएगा। अगर 1.5 से लेके 2.5 के बीच कोई भी अगर आएगा पीएच मान तो आंत्र रस का होगा, याद रखिएगा। आंत रस भी बोल सकते हैं, याद रखिएगा। तो अगर आपसे पूछे आंत रस का पीएच मान तो 1.5 से लेके 2.5 तक होता है, याद रखिएगा पीएच मान। चलिए, ये इंपॉर्टेंट उतना नहीं है जितना ये पूछेगा नींबू का। नींबू का अगर आपसे पीएच मान पूछे मेरे दोस्त तो याद रखिएगा पीएच मान अगर नींबू का पूछ रहा है तो 2.2 से लेके 2.4 तक होगा, ये ध्यान रखिएगा। अगर आपसे पूछ रहा है कि नींबू का पीएच मान क्या होता है तो जरूर बताइएगा, 2.2 से लेके 2.4 तक बताइएगा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं ये कंटेंट लाया हूँ मेरे दोस्त, क्योंकि वही कंटेंट होगा जो Bihar SSC में पूछेगा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, नींबू का अगर पीएच मान बोल रहा है तो बताइए कितना होगा, तो 2.2, याद रखिएगा 2.2 से लेके 2.4 होगा, मतलब दो दशमलव से दो, याद रखिएगा लेके दो दशमलव, दो दशमलव दो से, याद रखिएगा लेके दो दशमलव चार तक होगा, ये ध्यान रखिएगा। आगे सवाल बनता है, सिरका का बहुत प्रश्न पूछता है। सिरका का अगर वन लाइनर one ninety nine, ninety eight से उठाएं तो सारा समझिए कि 2000 आपका 22 तक का जितने भी एग्जाम हुए हैं उसमें पूछा है। तो चलिएगा सिरका, सिरका बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सिरका का अगर पीएच मान आपसे पूछ रहा है, पीएच मान पूछ रहा है तो क्या होगा बताइएगा। तो याद रखिएगा 2.4 से लेके 3.4 होगा। अब इस बीच, इस बीच में कुछ भी हो सकता है, 2.6 भी हो सकता है, 2.9 भी हो सकता है, या देखिएगा 3 भी हो सकता है, तो कुछ भी हो सकता है, तो ये ध्यान रखिएगा। तो सिरका का अगर पूछे 2.4 से लेके 2.4 तक जो पीएच मान होता है वो सिरका का होता है, ये ध्यान रखेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट और क्या बनता है मेरे दोस्त, चलिए सबसे इंपॉर्टेंट पीएच मान और दिखाते हैं हम। पीएच मान आपका जो है शराब का, शराब का अगर आपसे पीएच मान पूछ दे, आपसे पीएच मान पूछ रहा है तो उसको क्या बोलेगा, 2.8 से लेके 3.8 होगा। क्या बोलेगा, 2.8 से लेके 3.8 होगा, ये ध्यान रखिएगा। अगर आपसे पूछ रहा है मेरे दोस्त टमाटर का पीएच मान, टमाटर का अगर पीएच मान पूछ रहा है तो 4.2 होगा, मतलब 4.2 होगा, ये ध्यान रखिएगा। तो इसी चीज़ को याद रखिएगा। अगर टमाटर से बात पूछेगा आपसे पीएच मान तो याद रखिएगा टमाटर का अगर पीएच मान पूछ रहा है तो 4.2 होगा। बस सुन लीजिए, याद हो जाएगा मेरे दोस्त, क्योंकि आप जब इसका प्रैक्टिस सेट करवाऊंगा तो आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलेंगे आगे, सवाल बनता है आपका बियर, बियर का जो है पीएच मान कितना होगा। शराब का कितना था, 2.8 से लेके 3.8, मतलब 2.8 से लेके 3.8 तक था शराब का पीएच मान। लेकिन बियर का पीएच मान कितना होगा, तो याद रखिएगा 4 से 5 होगा, याद रखिएगा। अगर आपसे पूछे कि बियर का पीएच मान कितना है तो 4 से 5 होगा पीएच मान, याद रखिएगा। अगर इसी में चलते हैं कॉफ़ी की बात करते हैं, ठीक है, कॉफ़ी की अगर बात करें, कॉफ़ी का अगर पीएच मान आपसे पूछ रहा है तो बताइए क्या होगा, तो याद रखिएगा 4.5 से लेके 5.5 तक होगा, ये ध्यान रखिएगा।
अगर कॉफ़ी का पीएच मान अगर आपसे पूछे तो चार दशमलव पाँच से लेके पाँच दशमलव पाँच तक होगा, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो कॉफ़ी का पीएच मान कितना होगा? तो चार दशमलव पाँच से लेके पाँच दशमलव पाँच तक होगा, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, आगे सवाल बनता है, आगे सवाल है कि मूत्र, मूत्र का पीएच मान कितना होता है ये बताइएगा। तो अगर मूत्र का पीएच मान की अगर बात करें तो चार दशमलव आठ से लेके आठ दशमलव चार तक होगा, ये ध्यान रखिएगा। तो अगर पूछे कि मूत्र का पीएच मान कितना होता है तो चार दशमलव आठ से लेके आठ दशमलव चार तक होता है, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, आगे चलेंगे। आगे सवाल बनता है मेरे दोस्त कि दूध, दूध का पीएच मान कितना होता है? तो याद रखिएगा छह दशमलव चार होता है, ये ध्यान रखिएगा। तो अगर आपसे पूछे दूध का पीएच मान तो छह दशमलव चार होगा, ये ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे पूछते हैं कि दूध का तो कितना बताइएगा? छह दशमलव चार बोलिएगा, मतलब सिक्स पॉइंट फोर बताइएगा। ठीक है, अगर मूत्र का आपसे पूछते, मूत्र का पीएच मान पूछ सकता है तो बताइएगा चार दशमलव आठ से लेके आठ दशमलव चार तक होता है, याद रखिएगा। ठीक है, मानव का लार जो होता है, ठीक है, मानव का लार जो होता है कितना पीएच मान होता है ये बताइएगा। तो याद रखिएगा इसका पीएच मान अगर आपसे पूछे तो छह दशमलव आठ से लेके सात दशमलव पाँच होगा। तो अगर मानव का लार का पीएच मान अगर आपसे पूछ रहा है तो छह दशमलव आठ से लेके सात दशमलव पाँच तक होगा, मतलब सिक्स पॉइंट एट से लेके सेवन पॉइंट फाइव तक होगा, ये ध्यान रखिएगा। चलिए शुद्ध जल की अगर पीएच मान करें, शुद्ध जल की पीएच मान अगर पूछ रहा है, शुद्ध जल का पीएच मान अगर आपसे पूछे तो एकदम याद रखिएगा सात होगा, न कम न ज़्यादा, सात होगा, याद रखिएगा। शुद्ध जल का अगर पीएच मान की अगर बात करें तो सात होगा, ये ध्यान रखिएगा। आगे सवाल बनता है मेरे दोस्त, आगे सवाल क्या बनता है कि मानव रक्त, मानव रक्त का अगर पीएच मान की अगर बात करें तो सात दशमलव चार होगा, ये ध्यान रखेंगे। तो अगर मानव रक्त की अगर बात करते हैं तो सात दशमलव चार हमेशा याद रखिएगा, मानव रक्त से प्रश्न पूछा है और बार बार पूछा है, इस चीज को ध्यान रखेंगे। तो मानव रक्त का पीएच मान आपसे पूछे तो सात दशमलव चार बोलिएगा, ठीक है, सेवन पॉइंट फोर बोलिएगा, ये ध्यान रखिएगा। समुद्र जल का अगर पीएच मान की अगर बात करें, अगर समुद्र जल का जो है पीएच मान अगर बोले तो याद रखिएगा आठ दशमलव चार होगा। तो मानव रक्त का सात दशमलव चार, ठीक है, रक्त मतलब ब्लड का, ठीक है। अगर समुद्र जल का अगर पीएच मान बोले तो आठ दशमलव चार होगा, ये ध्यान रखेंगे, आठ दशमलव चार होगा, ये ध्यान रखिएगा। खाने का सोडा का अगर पीएच मान आपसे पूछ रहा है तो आठ दशमलव चार ही होगा। समुद्र का जल आठ दशमलव चार, अगर खाने का सोडा का बात करें तो आठ दशमलव चार, याद रखेंगे, एट पॉइंट फोर होंगे दोनों का, समुद्र जल का भी और खाने का सोडा का भी। चलिए आगे सवाल क्या बनता है, अंडे का पीएच मान। अगर अंडे का पीएच मान अगर आपसे पूछे तो सात दशमलव आठ बताइएगा, क्या बताइएगा, सात दशमलव आठ बोलिएगा। तो अगर आपसे पूछ रहा है मेरे दोस्त कि अंडे का पीएच मान कितना होता है तो सेवन पॉइंट एट होगा, याद रखेंगे, बार बार याद रखेंगे, याद रखिएगा। बस सुन लीजिए, आपको कोई ट्रिक की जरूरत नहीं है मेरे दोस्त, सिर्फ सुन लीजिए, आपको हो जाएगा। तो चलिए फिर से रिपीट एक बार करता हूँ। तो चलिए इसके बाद फुल स्पीड के साथ आंत, आंत्र का रस बताइएगा, पीएच मान बताइएगा। आंत्र का पीएच मान बताइएगा वन दशमलव फाइव से लेके एक दशमलव पाँच से लेके दो दशमलव पाँच होगा, याद रखिएगा। नींबू का अगर पीएच मान पूछ रहा है तो दो दशमलव दो से लेके दो दशमलव चार तक होगा नींबू का पीएच मान, याद रखेंगे। ठीक है, आगे चलेंगे, एक मिनट आगे चलेंगे। आगे सवाल बनता है सिरका का पीएच मान बताइएगा मेरे दोस्त। सिरका का अगर पीएच मान की बात करें तो दो दशमलव दो दशमलव चार से लेके तीन दशमलव चार होंगे, याद रखिएगा। अगर सिरका का पीएच मान पूछ रहा है दो दशमलव चार से लेके तीन दशमलव चार होगा, ये ध्यान रखिएगा। आगे सवाल बनता है शराब का पीएच मान बताइए मेरे दोस्त। शराब का अगर पीएच मान की बात करें, शराब का पीएच मान की बात करें दो दशमलव आठ से लेके तीन दशमलव आठ होगा, याद रखिएगा। टमाटर का पीएच मान की बात करें तो चार दशमलव दो होंगे, ये ध्यान रखिएगा। टमाटर का पीएच मान अगर पूछे चार दशमलव दो होंगे, याद रखिएगा। अगर आपसे पूछ रहा है बियर का, बियर का पीएच मान पूछे मेरे दोस्त चार से पाँच होंगे, ये ध्यान रखिएगा। कितने होंगे? चार से पाँच होंगे पीएच मान होंगे, ये ध्यान रखिएगा। आगे की ओर चलेंगे, आगे है मेरे दोस्त कॉफी। कॉफी का पीएच मान अगर आपसे पूछे चार दशमलव पाँच से लेके पाँच दशमलव पाँच तक होगा, याद रखिएगा। कॉफी का अगर पीएच मान पूछ रहा है तो चार दशमलव पाँच से लेके पाँच दशमलव पाँच होंगे, ये ध्यान रखिएगा। आगे अगर आपको मूत्र का पीएच मान पूछ रहा है मेरे दोस्त, मूत्र का पीएच मान पूछे तो याद रखिएगा चार दशमलव आठ से लेके आठ दशमलव चार तक होंगे, ये ध्यान रखिएगा। तो मूत्र का पीएच मान अगर पूछे तो चार दशमलव आठ से लेके आठ दशमलव चार तक होंगे, ये ध्यान रखिएगा। दूध का पीएच मान का अगर पूछे तो छह दशमलव चार होंगे, ये ध्यान रखेंगे। तो दूध का अगर पीएच मान पूछ रहा है आपसे तो छह दशमलव चार होंगे, ये ध्यान रखिएगा। आगे चलेंगे, मानव लार का पीएच मान अगर पूछ दे तो छह दशमलव आठ से लेके सात दशमलव पाँच होंगे, ये ध्यान रखिएगा। आगे सवाल बनता है आपका कि आगे सवाल बनेगा शुद्ध जल का पीएच मान अगर आपसे पूछे तो सात हो गए, ये ध्यान रखिएगा। अगर शुद्ध जल का पूछे पीएच मान तो सात होंगे, ये ध्यान रखिएगा। मानव रक्त की अगर बात करें, मानव का खून अगर बात, बात करें पीएच मान तो सात दशमलव चार होंगे, ये ध्यान रखिएगा। सात दशमलव चार होंगे, ये ध्यान रखेंगे। और इसी की बात पे करें समुद्र का अगर पूछे, समुद्र जल का पीएच मान पूछे तो आठ दशमलव चार बताएंगे, ये ध्यान रखिएगा, आठ दशमलव चार बताइएगा। उसी तरह खाने का सोडा आप देख रहे हैं, खाने का सोडा और समुद्र का पीएच मान दोनों का पीएच मान जो है सेम होता है, आठ दशमलव चार होता है, ये ध्यान रखिएगा। आगे सवाल बनता है अंडे का पीएच मान अगर पूछे सात दशमलव आठ होता है, ये ध्यान रखिएगा। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट बॉक्स में करेंगे। आज, समझिए एक तरह से क्या है, हैप्पी क्रिसमस है मेरे दोस्त, इसलिए सारे बच्चे घर पे हैं, तो चलिए थोड़ी आवाज़ें आएगी तो थोड़े एंजॉय कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बनता है इससे देखिए, इससे आपसे पूछेगा कि सबसे ज़्यादा पीएच मान किस में होता है, ठीक है। तो याद रखिएगा समुद्र के जल में और खाने के सोडे में सेम होते हैं, आठ दशमलव चार होगा या आठ दशमलव चार होगा, याद रखिएगा। तो अगर समुद्र जल में पूछे तो आठ दशमलव चार बोलिएगा। सबसे ज़्यादा किस में होता है? समुद्र के जल में, नहीं तो खाने के सोडा में होता है पीएच मान, ठीक है। मानव रक्त में अगर पूछे तो सात दशमलव चार बताइएगा, ये फिक्स है या पूछेगा। अब सबसे कम की अगर बात करेंगे तो याद रखिएगा आपको आंत रस में होता है वन पॉइंट फाइव से लेके टू पॉइंट फाइव होता है, ठीक है, याद रखिएगा। अगर पूछे कि एकदम सात जो है एकदम शुद्ध जल में कितना होता है आपसे पूछते सवाल, तो आप याद रखिएगा सात होता है, ठीक है। शुद्ध जल में पीएच मान पूछ दे तो सात बताइएगा, ठीक है। अगर आपसे पूछ दे कि आप बताइए कि आपके जो है मूत्र में कितने होते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो आप कितना बताइएगा, चार दशमलव आठ से लेके आठ दशमलव चार। ये ज़्यादा ज़्यादा इंपॉर्टेंट था इसलिए मैंने इसे लिया था, याद रखिएगा। हाँ, एक और था मानव के लार में, मानव के लार में अगर पूछते पीएच मान तो छः दशमलव आठ से लेके सात दशमलव पाँच होता है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। और ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, पूछेगा तो आपको मैं पढ़ा चुका हूँ, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए, अगर आपसे पूछे नींबू, मतलब नींबू में अगर पीएच मान पूछ देता है कभी-कभी, तो नींबू का याद रखिएगा 2.2 से लेके 2.4 होगा। इसको चाहे पूछ, पूछे या ना पूछे, लेकिन नींबू को पूछ सकता है, याद रखिएगा। सिरका तो मैंने बार बार बोला है, सिरका को जरूर करिएगा 2.4 से लेके 3.4। चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। कैसा लगा ये वीडियो क्लिप आपके लिए बताइएगा, और Nalin academy को सब्सक्राइब और लाइक करते रहेंगे। धन्यवाद, बाय बाय, टाटा।